Hello guys, welcome to my channel Reetu ki duniya. हर हर महादेव। आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ एक न्यू रेसिपी, बहुत ही क्रिस्पी एंड बहुत ही टेस्टी रेसिपी। चलो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। ये मैंने तीन आलू लिए हैं जिनको मैंने अच्छे से धो लिया है दो से तीन बार। अब इनको हम पील कर लेंगे, यानी छील लेंगे। हम इनको अच्छे से छील के बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएंगे, वो भी 10 रुपये में। आप भी कहोगे कि आज ये कैसा नाश्ता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप इसे बड़े बच्चे, मेहमान, रिश्तेदारों किसी को भी दे सकते हैं खाने में। ये देखिए मैंने इन आलू को छील लिया है और ये आलू के छिलके गाइस हम फेंकेंगे नहीं, इनको भी हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएंगे, जो कि ये वीडियो मेरे चैनल पे आ चुकी है, आप जाके देख सकते हैं। और हाँ, जो मेरे चैनल पे नहीं है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और जाते जाते वीडियो को लाइक भी करें। ये मैंने आलू ले लिए जिनको अब हम नाइफ से कट कर लेंगे। हम इनको इस तरह कट करेंगे आइस क्यूब की तरह, जैसे क्यूब होती है उसकी तरह छोटे छोटे चाकोर चाकोर पीस कट कर लेंगे। ये साइड से कोने हटा देंगे और इनको हम फेंकेंगे नहीं, साइड के जो भी काट रहे हैं इनको भी हम बाद में यूज कर लेंगे, या तो इसी में यूज कर लेंगे, नहीं तो हम इनको सब्जी में यूज कर लेंगे। हमें कोई भी चीज़ नहीं फेंकनी है। और आज तो मैं इतनी अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ आलू के छिलके वाली, जैसे आप देखते ही खुश हो जाएंगे, कभी भी आलू के छिलके नहीं फेंकोगे। ये मैंने क्यूब को कट कर लिया है आलू की। अब इन्हें हम अच्छे से, मैंने इन्हें अच्छे से धो भी लिया है। अब इसे हम एक बार और धो के पानी को फेंक देंगे। अब इसमें हम दोबारा से पानी डाल के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के छोड़ने के बाद हम चलो आइए फ्लेम पर कढ़ाई रखते हैं। कढ़ाई में ये मैंने एक गिलास पानी को बॉईल कर लिया है। अब जो ये क्यूब है जिनका मैंने पानी निकाल दिया है, अब ये मैंने इसमें डाल दिया है। इनको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, इनको हम अध कच्चा रखेंगे, यानी कच्चा पक्का रखेंगे। ऐसे हम फोक से चेक कर लेंगे कि ये पक गया है या नहीं। चलो आइए, ये अच्छे से पक के तैयार हो गया है। ऐसे हम इसे दो से तीन बार ऊपर से नीचे कर लेंगे ताकि दोनों साइड से अच्छे से हो जाए। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे कढ़ाई से।
ये मैंने बाहर निकाल लिया है, जिसको मैंने पाँच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया है। चलो आइए, पाँच मिनट हो गई है, अब ये ठंडा हो गया तो इसमें हम, ये मैंने एक चम्मच अरारोट लिया है। अरारोट इसलिए डाला है गाय जो इस पर ये क्यूब है बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, खाने में क्रंची क्रंची लगेंगे एकदम। और ये मैंने आधा चम्मच सोल्ट डाला है, यानी नमक, और ये मैंने कोरिएंडर धनिया डाल दिया है। अब इसमें हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक पिंच इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे। और इसमें ये मेरे पास एक पैकेट रखा था चिली फ्लेक्स का, तो इसमें भी मैं आधा पैकेट चिली फ्लेक्स डाल दूँगी, इसमें थोड़ा सा ही आता है। अब इसे हम अच्छे से एक चम्मच से चला लेंगे, यानी जो ये क्यूब है इन पे जो मैंने मसाला डाला है अरारोट वगैरह अच्छे से कोट हो जाए। ये देखिए अब अच्छे से इन पे लग चुका है क्यूब पर आलू के, और ये अच्छे से कोटिंग हो गई है। चलो आइए अब इन्हें फ्राई करते हैं। ये मैंने फ्लेम पर कढ़ाई रख ली है, जिसमें मैंने ऑयल पहले से ही गर्म कर लिया है। इन्हें हम लो टू मीडियम गैस पे सेकेंगे। ये देखिए ऐसे हम इसमें क्यूब डालते जाएंगे सब और इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। गाइस ये ऐसा नाश्ता है कि आप भी ये कहोगे कि कैसा नाश्ता लेके आए, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही क्रंची बन के हो जाए। आलू जो है ना वो अंदर तक सिक के तैयार हो जाए। बस आपको यही ध्यान रखा, एक तो इसको हाई फ्लेम पे ना सेकें, इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही सेकें, जिससे कि जो हमारा आलू है वो कच्चा ना रहे। लो टू मीडियम गैस पे सेकेंगे तो वो अंदर तक अच्छे से पक जाएगा और उसमें एक अलग ही क्रिस्पी टेस्ट आएगा। ये देखिए ये अब अच्छे से सिक के तैयार हो गए, इसको हम निकाल लेंगे। चलो आइए अब दूसरा बैच भी डाल देते हैं। ऐसे ही हम दूसरे बैच को अच्छे से सेक लेंगे। और ये तो आपको पता ही है, आलू तो सभी के घर में होते हैं। जब आपके बच्चों का बाहर का खाने का मन हो, खुद का बाहर का खाने का मन हो, एकदम से रिश्तेदार आ जाए मेहमान, तो अपना तुरंत आलू काटिए और तुरंत बना दीजिए। ये देखिए ये भी अच्छे से सिक के तैयार हो गए हैं। चलो इन्हें भी हम जल्दी से कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं।
और हाँ गाइस, जिसने आटे के रसगुल्ले की रेसिपी नहीं देखी है, वो मेरे चैनल पर पड़ी हुई है, जाके उसे जल्द से जल्द देखें। ये देखिए कितने अच्छे क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार हो गए हैं। ये इसे हम ग्रीन चटनी के साथ खाएँगे। ये ग्रीन सॉस के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। गाइस, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएँ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। हर हर महादेव।